Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Sneha Dressups में आप सभी का स्वागत है। और आज मैं कट करने वाली हूँ कुर्ती, जो कि बहुत ज़्यादा हैवी साइज़ की है। तो havy size की kurti को कट कैसे करते हैं आप इस वीडियो में देख सकते हो। तो सबसे पहले मैंने तीरा नाप ले लिया, उसके बाद गले की नीचाई का नाप ले लिया है एंड अनदर आप सारा नाप ले लीजिएगा, चेस्ट का, ब्रेस्ट का, विड्थ का और नीचाई का, सबका नाप पहले इससे ही आप ले लीजिएगा। तो इसकी साढ़े उनतालीस इसकी नीचाई है और बाद बाकी नाप मुझे याद ही है, तो मैं आपको बताती हूँ किस तरीके से हम मैं कट करने वाली हूँ havy size की kurti. तो सबसे पहले हमारा काम होता है सूट की नीचाई का नाप लगाने का। तो जितनी फ़िक्स हो आप उतनी नीचाई का नाप लगा लीजिए, उसमें एक एक इंच एक्स्ट्रा लगा सकते हो आप। ऊपर आधा इंच एक्स्ट्रा और नीचे एक इंच एक्स्ट्रा मैंने निशान लगा लिया है इस तरीके से। तो इसको थोड़ा पास में रख लेती हूँ मैं फ़ोन को, ताकि आपको अच्छे से दिखे। तो आप देख सकते हो यहाँ तक यहाँ तक मेरी नीचाई का नाप था, ठीक है। और इसके बाद में तीरा जो हम लेते हैं, हम नॉर्मली सबका तीरा हम छः इंच का लेते हैं। ये थोड़ा हैवी साइज़ है, इसमें मैं साढ़े छः ले लेती हूँ और साढ़े तीन मैंने बीच का जो मुड्डा होता है वो छोड़ दिया है। और छः इंच का मैं शोल्डर की जो नीचाई होती है उसका नाप लगाती हूँ और इसको इस तरीके से सीधा कर देना है। तो अगर इस तरीके से आप कट करोगे तो सूट बिल्कुल भी गलत नहीं कटेगा, आप अच्छे से करिएगा। अगर हम साढ़े छः या फिर सात लेते हैं तो वो बहुत बड़ा हो जाता है, हमें लगता है ये हैवी साइज़ है तो हमें साढ़े छः या फिर सात लेना चाहिए, तो ऐसा नहीं है। तो यहाँ से चेस्ट आपकी जितनी भी है उसका हाफ ले लेना है, उसका फोर्थ पार्ट लेना है और उसमें टू इंच प्लस करके निशान लगा देना है। तो यहाँ से हमें गोल कर देना है इस तरीके से, ज़्यादा गहराई में ही नहीं करना है, थोड़ा सा ही किया है मैंने। और इसके बाद में क्या करना है, यहाँ से चौक निशान लगाएंगे। तो चौक खोलती हूँ मैं इसके साढ़े तेरह के और साढ़े सात जो हमारा बीच का विड्थ है वहाँ पे निशान लगा लिया मैंने। और इसके बाद में इसके बाद में आपको क्या करना है, इसके बाद में आपकी जितनी भी पेटी है उसका आपको फोर्थ पार्ट लेना है। तेईस इसकी पेटी है, हाफ में तेईस है और उसमें टू इंच मैंने प्लस कर दिया है। और अट्ठाईस इसकी कमर है एक साइड से, तो उसका भी मैंने आधा ले लिया है और यहाँ से दो इंच इसमें प्लस कर दिया है। और इनको प्लस करने के बाद में हमें जो एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा लिया है उस पर निशान लगा देना है इस तरीके से।
और इसके बाद में आते हैं नीचे, और नीचे हमें क्या करना है, हमारी जितनी भी परत हो उसका हम हमें हाफ ले लेना है। और यहाँ पर मैंने निशान लिया है और इसके बाद में टू इंचज़ में प्लस कर देना है और इस निशान को इस निशान से इस तरीके से मिला देना है। अब हम इसको कट करेंगे। और यहाँ से गला हम लास्ट में कट करेंगे, तो इसलिए मैंने खाली छोड़ दिया है। तो ये है कुर्ती का फ्रंट पार्ट जो कट के रेडी हो चुका है। ओनली गला बाकी है, गला मैं लास्ट में कट करूँगी। तो ये फ्रंट पार्ट है, इसको इस तरीके से फोल्ड करके, और ये मैंने कपड़ा फोल्ड कर लिया है बैक पार्ट के लिए। तो जो फ्रंट पार्ट हमने कट किया था उसको इसके ऊपर रखेंगे अच्छे से। तो चारों तरफ से हमें अच्छे से रख लेना है अपने फ्रंट पार्ट को। और इसके बाद में जो आगे वाला परत मैंने काटा था उसमें तो बॉर्डर लगाऊंगी, इसलिए मैंने एक इंच ही छोड़ा, और बैक पार्ट थोड़ा हमें ज़्यादा मोड़ना होता है तो मैं उसके लिए एक्स्ट्रा छोड़ देती हूँ नीचे। और इसको सेम ही कट कर देना है। सेम कहाँ तक कट करना है आप देख लीजिएगा इसमें। तो इसमें थोड़े से बीच से हमें एक्स्ट्रा लेना होता है, ऐसा कुछ नहीं है इधर उधर नापो तब कट करो, बीच से थोड़ा सा एक्स्ट्रा ले लीजिएगा, सही बनेगा फिट। और इसके बाद में ये हमारे फ्रंट और बैक पार्ट दोनों कट के रेडी हो चुके हैं। इसके बाद हम अब इसमें गला कट करेंगे। तो गला हमें दोनों साइड से सेम ही कट करना है, आगे वाला और पीछे वाला।
तो गला किस तरीके से कट करते हैं आप देख लीजिएगा। तो यहाँ से है ढाई इंच और साढ़े छः इंच का नीचाई गले का हमें बनाना है। तो छः इंच इसमें कट करेंगे, आधा इंच ही सिलाई में चला जाएगा। तो इस तरीके से एक बॉक्स टाइप में बना लेना है और इसके बाद इसमें गोल कर देना है। तो ये फिक्स अच्छा गोल बनेगा, आप इसी तरीके से निशान लगाइएगा। तो ये हमारा गला भी कट के रेडी हो चुका है। अब इसके बाद में हम स्लीव्स कट करेंगे। तो स्लीव्स कट करने के लिए ये मेरे पास बचा है लंबा लंबा कपड़ा और इसको इस तरीके से पहले डबल फोल्ड कर लेना है। तो इस तरीके से ये मैंने डबल फोल्ड कर लिया है। इसके बाद में ये मैंने फोर फोल्ड कर लिया है। तो इसी कितनी भी लंबी कितनी भी छोटी बाजू आप कट करो, आपको कपड़े को पहले फोर फोल्ड कर लेना है इस तरीके से। तो यहाँ से डेढ़ इंच आएगा सिलाई में और इसके बाद में और इसके बाद मैं सात इंच की मैं बाजू रेडी रखने वाली हूँ और हाफ़ इंच सिलाई में जाएगा। तो जहाँ पे हाफ़ इंच सिलाई में जाएगा वहाँ मैंने एक्स्ट्रा निशान लगाया, उसको सीधा कर लेना है इस तरीके से। तो नॉर्मल में हम लेते हैं नौ और इसमें लेंगे साढ़े दस क्योंकि ये हैवी साइज़ है। और यहाँ से थ्री इंच अंदर की साइड में एक निशान लगाना है और ऊपर वाले निशान को जहाँ एक्स्ट्रा थ्री इंच हमने लगाया उस निशान से मिला देना है। और यहाँ से भी साढ़े सात है और साढ़े सात के बाद में हमें टू इंच प्लस कर देना है मार्जिन के लिए, इस निशान को इस निशान से मिला देना है। और यहाँ से नीचे से भी हमें इस तरीके से कट कर लेना है। तो ये हमारी स्लीव्स इतनी फोल्ड हो जाएगी। और यहाँ पे हम छोटा सा निशान लगा देते हैं ताकि हमें पता रहे कि हमें कितना स्लीव्स को फोल्ड करना है। और ऊपर के दो पार्ट उठाने हैं, दो, और इनको इस तरीके से अंदर अंदर से थोड़ा थोड़ा कट कर देना है, ओनली बीच बीच से। तो हमारी स्लीव्स आप देख सकते हो कट के रेडी हो चुकी है। और इसके बाद में हम, हमने जो गला कट किया है उन गले के लिए हमें कपड़े कट कर लेने हैं। तो इस तरीके से पहले गले को रख लेना है।
और लगभग एक या फिर डेढ़ इंच एक्स्ट्रा हमें गले से कपड़े को इस तरीके से कट करके रख लेना है। तो इन कपड़ों से हम गला बनाएंगे। तो आपको अगर गला बनाना भी नहीं आता हो तो मेरी चैनल पर बहुत सारी वीडियो पड़ी हुई है, आप उनमें जाके देख सकते हो। बहुत अच्छे से बताया मैंने गला कैसे बनाया जाता है। बिना बुकरम के भी बुकरम जैसा गला आप आसानी से बना सकते हो। तो इसी के साथ हमारी कुर्ती कट के रेडी हो चुकी है। आपको वीडियो अच्छी लगी लाइक कमेंट सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। Thank you for watching.